Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. आज हम बात करने वाले हैं क्या KVS PRT में B.Ed होल्डर्स को बाहर का रास्ता दिखा दिया गया है। दैट्स मीन क्या अब B.Ed वाले बच्चे KVS PRT के लिए eligible नहीं हैं? ये मुद्दा आया कहां से बेटा? ये मुद्दा आया आप सबको पता होगा मार्च मंथ में, यानी कि मार्च के महीने में पूरे इंडिया में KVS ने अपने कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर्स के इंटरव्यूज लिए, जिसमें आपकी prt पोस्ट भी आती है, और prt पोस्ट में लगभग स्कूलों में B.Ed वालों को मना कर दिया गया कि जो B.Ed वाले बच्चे हैं आप लोग eligible नहीं हैं। और इस मुद्दे ने सबसे ज्यादा तूल पकड़ा 29 मार्च, यानी कि कल, जब पूरे दिल्ली में, पूरे दिल्ली क्लस्टर में, दिल्ली में जितने भी आपके क्लस्टर्स आते हैं वहां पे पीआरटीज के इंटरव्यू होने थे, तो वहां पे B.Ed होल्डर्स को रोक दिया गया और उन्हें यह बोला गया कि आप eligible नहीं हैं। दैट्स मीन इससे तो साफ-साफ ये पता लग रहा है कि B.Ed वाले बच्चों को KVS से, KVS PRT की पोस्ट से बाहर कर दिया गया है। सो बेटा आपके बहुत सारे मैसेजेस आए, सो उसके बाद जितना मेरे से हो सका मैंने पता किया कि ये मुद्दा क्या है, और मैंने ये जितना हो सका मतलब मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं, सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहले तो मैं हमेशा आपसे एक बात कहता हूं कि आप सब पढ़े लिखे बच्चे हैं बेटा, KVS की वेबसाइट पे जाया करो। जो भी कोई कंफ्यूजन होती है सबसे पहले जो हमारी KVS हेडक्वार्टर की वेबसाइट है वो जाइए आप, KVS आप गूगल में सर्च करें, उसमें जाने के बाद बेटा ये आपको खुलेगा, इसको नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये आपको ना एक एम्प्लॉयमेंट नोटिस का एक सेक्शन दिखाई देगा। सिंपली इसको ओपन कीजिए। इसको ओपन करने के बाद यहाँ पे एडमिट कार्ड्स आएंगे, उसको ओपन करेंगे। एडमिट कार्ड्स के बाद बेटा आपके पास यहाँ लिंक आएगा एम्प्लॉयमेंट नोटिस का, इसको करो। यहाँ पे बहुत सारे पेजेस खुल जाएंगे। आपको करना क्या है, यहाँ पे इस वक्त आपको जाना है पेज नंबर 6 पे। कहां जाना है आपको? पेज नंबर 6 पे जाना है सिंपली। तो जैसे ही आप पेज नंबर 6 पे क्लिक करेंगे तो आपके पास 101 से, अ, ये जो आपके सर्कुलर्स हैं ये स्टार्ट हो जाएंगे, और आपको खोलना है 116 सर्कुलर, जिसमें लिखा हुआ है amendment in essential qualification for recruitment of primary teachers in KVS, और ये है डेटेड 14 अगस्त 2018। तो जैसे ही आप इसको ओपन करते हैं बेटा, इसमें साफ साफ सारी चीजें आपको नजर आ जाएंगी। ये नोटिस है प्रॉपर जो आज भी KVS की वेबसाइट पे अवेलेबल है। अगर ऐसा कुछ होता कि B.Ed वालों को बाहर का रास्ता दिखा दिया जाता तो ये यहां से हट जाता। ये जो अमेंडमेंट अभी भी है यहां पर, ये यहां से हट जाती, जो कि 14/8/2018 को डाली गई थी। इसमें साफ लिखा हुआ है कि एनसीटी नोटिफिकेशन जो 28/6/2018 है उसके बिहाफ पे हम लोगों ने prt की पोस्ट में B.Ed वाले बच्चों को जो है eligible कर दिया है। साथ साथ में इन्होंने ना यहाँ पे अब देखो, यहाँ पे मुद्दे, साफ मुद्दे वाली बात बता रहा हूं मैं, जो क्लियर करनी है आप लोगों को कि क्यों मना किया गया है इंटरव्यू की पोस्ट पे। बेटा यहां पे देखिए, यहां पे साफ साफ इन लोगों ने लिखा हुआ है कि आपको एक 6 मंथ कोर्स से गुजरना होगा।
ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपके पास ग्रेजुएशन 50% होनी चाहिए और B.Ed होनी चाहिए, और B.Ed के बाद आपको 6 महीने का एक, एक 6 मंथ ब्रिज कोर्स है जो आपको करना होगा। ओके, अब मुद्दा बेटा ये आता है, जब पूछा गया कि कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर्स में B.Ed वालों को क्यों नहीं रखा गया, क्योंकि B.Ed वाले जो बच्चे, बेटा बच्चे हैं, मतलब कि जो prt पोस्ट में आप इंटरव्यू दे रहे हैं, तो आपका यही नहीं पता है कि 1 महीने करनी है आपको जो भी, या 3 महीने करनी है, 4 महीने करनी है। तो बेटा ये सिर्फ और सिर्फ परमानेंट पोस्ट के लिए है। बात क्लियर हुई नहीं हुई तो मेरी बातें फिर से सुन लो। कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर्स में B.Ed वालों को चांस चाह के भी नहीं दिया जा सकता, क्योंकि आप ये 6 मंथ का ब्रिज कोर्स कहां से लाएंगे। जब हमने पता किया, जब मैंने पता किया अपने सोर्सेज से, सो बेटा एक मीटिंग हुई थी दिल्ली में अंडर डीसी डिप्टी कमिश्नर, जिसमें प्रिंसिपल्स को, ये क्लस्टर इंचार्ज प्रिंसिपल्स को ये साफ-साफ निर्देश दिए गए थे कि हम अभी B.Ed वाले बच्चों को कॉन्ट्रेक्चुअल टीचर्स में नहीं रख सकते हैं, क्योंकि उन बच्चों के पास ये 6 मंथ ब्रिज कोर्स नहीं होगा। और ये इंप्लीमेंटेशन सिर्फ और सिर्फ परमानेंट, दैट्स मीन जब आप प्रॉपर परमानेंट वैकेंसीज के लिए जाएंगे वहां पर आपको मिलेगी। और ये पेज बेटा आज भी आपको मिलता है कहां पर, KVS की साइट पे, कहीं नहीं जाना है। और अगर आपको ज्यादा समस्या है तो ये 2014 का सर्कुलर है बेटा, ठीक है, ओ सॉरी, आ, जो आपका एडवर्टाइजमेंट नंबर 14 आया था 2018 की वैकेंसीज आई थी, जो 19 में आपकी भर्तियां हुई हैं, तो बेटा उसको खोल के देख लेना। जब आप उसमें जाएंगे prt की एसेंशियल क्वालिफिकेशन में, तो आपको यहां पर वो सेम चीज जो अमेंड हुई है वो आपको यहां पर लिखी हुई दिख जाएगी कि graduation with at least 50% and B.Ed। बात समझ आई? देखिए यहां पे साफ चीज ये 6 मंथ ब्रिज कोर्स। तो सिंपल सी बात है, इतना समझो कि परमानेंट वालों, जब परमानेंट वैकेंसी आएगी तो उसमें B.Ed वालों को चांस दिया जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों, इतनी जल्दी परेशान मत हुआ करो, अपनी तैयारी जारी रखो। अगर आप ये फर्स्ट टाइम देख रहे हैं ये हमारा चैनल, तो आपको बता दें हम सिर्फ और सिर्फ KVS PRT की तैयारी कराते हैं। दिन में 5 वीडियो आपकी चली रही है, 100 नंबर की तैयारी हम 150 में से करा रहे हैं, ठीक है। इसको जल्दी ही हम 140 तक ले आएंगे। सारा शेड्यूल हमने आपको बताया हुआ है, टेलीग्राम चैनल पे हम सब सारी चीजें आपको डालते रहते हैं, जितने भी लिंक्स, जितनी भी क्लासेस आती हैं, सब होती है। हम अपनी तरफ से पूरी मेहनत कर रहे हैं। आप इन पचड़ों में ना पड़ें, बेकार की चीजों में ना आए, ठीक है। B.Ed वाले eligible हैं। कहां जाना है आपको मैं फिर दिखा देता हूं। सिंपली ये बेटा आपको यहां पे मिल जाएगा 116 नंबर पे, ठीक है। आज भी डाला हुआ है अमेंडमेंट जो कि 14 अगस्त 2018 को हुआ था। अगर ऐसा कुछ होता कि ये हटा दिया जाता या कुछ होता तो बच्चों ये अमेंड होता फिर से, और ये फिर से आता वेबसाइट पे, बिना उसके नहीं होगा कुछ भी। तो बेकार की बातों में मत आओ। B.Ed वाले बच्चे आज की डेट तक KVS PRT में eligible हैं और आगे भी रहेंगे। रीजन मैंने बता दिया है कि क्यों आप लोगों को कॉन्ट्रैक्ट के इंटरव्यूज से बाहर रखा गया, क्योंकि जो सिक्स मंथ का ब्रिज कोर्स है वो आप लोग कहां से लाएंगे और किस वैधता, किस वैलिडिटी, किस रिलायबिलिटी पे आप लोगों को रखा जाए। मतलब आप कहां से कहेंगे कि हाँ हम छह महीने का कोर्स करके देंगे। वो सिर्फ परमानेंट टीचर्स के लिए हैं जो सेलेक्ट हो जाएंगे B.Ed वाले। बात समझ आ गई, क्लियर होगी। और बेटा आप करते रहो, तैयारी अपनी जारी रखिए KVS PRT की। हमारे साथ अगर जुड़ना चाहते हैं, अगर जुड़े हुए हैं तो सुबह सात बजे आपको साइंस की क्लास मिलती है, सुबह ग्यारह बजे हिंदी की क्लास रहती है, शाम को चार बजे आपको डेली मिलती है मैथ्स की क्लास, और रात को नौ बजे आपकी क्लास चल रही है बेटा ईवीएस की। अस्सी नंबर तो सिंपल सिंपल आपके यही हो गए। उसके बाद इंग्लिश की भी हम हफ्ते में दो या तीन क्लास देते हैं, तो इंग्लिश भी बीस नंबर की आती है। तो सौ नंबर की तैयारी जो है हम आपको करा रहे हैं, और जल्दी ही एक दो हफ्ते में मैं वापस आ जाऊंगा फिर से। और उसके बाद चालीस जो आपके नंबर बचते हैं, कंप्यूटर, रीजनिंग और पेडागोजी, चालीस नंबर मैं आपके शुरू कर दूंगा। पांच नंबर की करंट अफेयर्स हमारी चली रही है, तो एक सौ पैंतालीस की हम तैयारी पहले दिन से कर रहे हैं और वो जारी रखेंगे। ठीक है, हमारा एम 120 प्लस का ही रहेगा हमेशा से। ठीक है जी। सो B.Ed वाले बच्चे बिल्कुल ना घबराएं, अपनी तैयारी जारी रखें, आप सभी बच्चे eligible है। ओके, हैप्पी डे, खुश रहिए, मेहनत करते रहिए, ये सब चीजें बहकाते रहेंगे लोग। और ठीक है, थोड़ा डर लगा था मुझे भी, एकदम से ऐसा हुआ था कि कैसे जब चीज कोई वेबसाइट पे दी हुई है, आपके पिछले रिक्रूटमेंट में आई है, वो कैसे बिना नोटिस के हटा दी जाएगी। सो जब हमने पता किया तो रीजन सिक्स मंथ का जो आपका ब्रिज कोर्स है वो निकला। ओके जी, चलिए bye everyone, take care, God bless you all. मेहनत करते रहिए, आपकी मेहनत जरूर सफल होगी। मैं कहता हूं डिसाइड करो और तैयारी शुरू करो। अगर नहीं करनी है तो बेटा मत पढ़ो, because it is very high time. बच्चे बहुत मेहनत कर रहे हैं। जो बच्चे इंटरव्यू देने गए थे दिल्ली में, उन्हें कंपटीशन पता लग गया होगा कितनी भीड़ लगी हुई थी वहां पे। सो, अगर आपको वहां पे नंबर लाना है, सो बच्चों देख लो, ये तो सिर्फ दिल्ली की भीड़ थी, पूरे देश से बच्चे prt पे पेपर देते हैं। ठीक है, तो चलिए best of luck everybody, God bless you all.